JIGRA movie के जो रिव्यूज़ हैं बहुत ही नेगेटिव आ रहे थे, लेकिन नेगेटिविटी देखते हुए भी मैं स्टिल मूवी को देखने गया because मैं कभी भी ये फालतू रिव्यूअर्स की बातें नहीं सुनता। इनको बस जिस मूवी का पैसा खिलाया जाए ये सिर्फ उसी की तारीफ़ करते हैं, और जिसका ना खिलाया जाए या फिर जिसके खिलाफ नेगेटिविटी फैलाने को कोई दूसरा एक्टर पे करे तो उसके खिलाफ नेगेटिविटी फैलाते हैं। ये रियल सिनेमा को कभी भी एक्नॉलेज नहीं करते, कभी भी उसकी तारीफ़ नहीं करते, बिल्कुल ही फालतू लोग होते हैं जो कि नेगेटिविटी फैलाते हैं अच्छी फिल्मों के खिलाफ। लेकिन गाइस मैं jigra देखने गया तो मेरे थॉट्स क्या रहे हैं मैं अब उसके बारे में कह सकता हूँ आप लोगों को, उसकी बात करते हैं। तो गाइस मूवीज का जो एक्सपीरियंस रहा मेरा थिएटर में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहा। बॉलीवुड मूवीज़ का जो एक्सपीरियंस होता है वो ज़्यादातर टाइम पास टाइप का होता है, मसाला पॉपकॉर्न टाइप की फ्लिक्स बनाते हैं ज़्यादातर। लेकिन ये वाली जो मूवी है एक्चुअली एक मीनिंगफुल मूवी है, इसका जो थिएटर एक्सपीरियंस है एक्चुअली काफ़ी बढ़िया है। ये उन मूवीज़ में से एक है, मैं कहूँगा कि आप थिएटर में ही जाके एक्सपीरियंस करो, घर में भले ही देखने का वो वाला मज़ा नहीं आएगा because ये थिएटर के लिए बनी हुई मूवी है। ओटीटी का वेट मत करो वरना आप रिग्रेट डेफिनेटली करोगे बाद में। मूवी के गाने काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, जो म्यूज़िक जो बैकग्राउंड स्कोर है बहुत ही सही है मूवी का। एक्टिंग वाइज भी सबकी एक्टिंग काफ़ी ज़्यादा सही है एंड स्टोरी जो है वो भी काफ़ी अच्छी है इस मूवी की। एक और बात मैं आपको बताऊं जो कि मैंने नोटिस करी वो ये है कि ये मूवी बॉलीवुड मूवी जैसा फील भी नहीं होती। जिस तरह के इसकी विजुअल्स हैं, जिस तरह की इसकी सिनेमेटोग्राफी है, एक्चुअल में आप जब देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा आप कोई टॉप टियर हॉलीवुड मूवी या फिर कोरियन मूवी उसको देख रहे हो। ऐसा नहीं है कि इंडिया में और कोई भी ऐसी मूवीज़ नहीं है, हाँ इंडिया में और भी कई ऐसी मूवीज़ आती हैं जिनकी सिनेमेटोग्राफी विजुअल्स इसी हॉलीवुड लेवल की होती है, लेकिन ज़्यादातर हमें कम देखने को मिलते हैं। और ज़्यादातर ए लिस्ट एक्टर्स होते हैं जैसे कि alia bhatt जैसे बड़े एक्टर्स जो दूसरे होते हैं वो इस तरह की मूवीज़ में काम नहीं करते होते, वो तो मसाला टाइप, एंटरटेनमेंट टाइप, उसी टाइप की मूवीज़ में काम करते होते हैं। मैं अपना ओपिनियन दूँ तो गाइस Indian audience को डेफिनेटली शर्म करनी चाहिए कि वो इतनी अच्छी मूवी को फ्लॉप देने जा रहे हैं, यानी कि करने जा रहे हैं, because वो थिएटर्स में जाके इसको नहीं देख रहे। एंड जो मीडियोकर टाइप की फिल्म्स होती हैं, स्त्री जैसे, बुरी नहीं है लेकिन टाइम पास फिल्में, वो इतनी ज़्यादा बड़ी हिट्स बन जाती हैं। और यहाँ पर नेगेटिविटी सुनने के बाद लोग ये फिल्म देखने जा ही नहीं रहे और बाद में फिर यही लोग हैं वो कंप्लेन करते हैं कि बॉलीवुड बुरी फिल्में बनाता है और फिर इसकी कंप्लेन्स इतनी ज़्यादा हमें देखने को मिलती हैं। अब जब इतनी बढ़िया फिल्म बनी हुई है, लगी हुई है और लोग देखने नहीं जा रहे तो ऑफकोर्स प्रोड्यूसर्स ऐसी फिल्मों में पैसा क्यों लगाएंगे। उन्हें पता है आप लोग कौन सी फिल्में देखते हैं, उसी टाइप की वो कैमियोज वगैरह भर के फिल्म बना देते हैं जिसमें कोई स्टोरी नहीं होती, सिर पैर नहीं होता, और फिर जब चलती ही वही चीज़ें तो वही बनाएंगे ना। तो फिर आप लोग बाद में कहते हो कि बॉलीवुड अच्छी फिल्में नहीं बना रहा, जब बनाता है तब आप लोग कभी भी सपोर्ट नहीं करते हैं। अगर आप एक सिनेमा फ़ैन हैं, अगर आप सच में एक्चुअल स्टोरीज़ वाली फिल्में देखते हैं, भले बॉलीवुड हो हॉलीवुड हो, आप रिग्रेट करेंगे इसको थिएटर में ना देखना। पाँच साल का वेट मत करिए, पाँच साल बाद जब ये फिल्म रील्स वगैरह में वायरल होगी और लोग कहेंगे अंडररेटेड थी, चलनी चाहिए थी, री रिलीज़ चाहिए थिएटर में, फिर आप लोग फ़ैन बनोगे। उससे अच्छा अभी जाकर देखो एंड काफ़ी अच्छी चीज़ है कि alia bhatt इतनी बड़ी एक्ट्रेस होने के बाद भी अच्छी स्क्रिप्ट चुन रही हैं, जबकि दूसरी बड़ी बड़ी इंडियन एक्ट्रेसेस जो होती हैं वो ऐसा काम नहीं कर रही हैं इस लेवल का। मूवी की जो डायरेक्शन थी वसन बाला की बहुत ज़्यादा बढ़िया थी, बहुत ही फिनोमिनल काम उन्होंने किया है। इतनी अच्छी फिल्म मेकिंग हमारे मॉडर्न आज के टाइम में इंडियन फिल्म में देखना काफ़ी रेयर होती है। और लास्ट एक्ट में जो एक्शन था वो भी काफ़ी कमाल का था, इमोशंस जो थे मूवी में वो भी काफ़ी ज़्यादा कमाल के थे। कई ड्रोन शॉट्स थे जो कि बहुत ही सही लगे थे। काफ़ी हॉलीवुड रेफरेंसेस भी थी इनग्लोरियस बास्टर्ड्स की, और वोंग कार वाई डायरेक्टर हैं उनकी भी रेफरेंस थी। तो काफ़ी ज़्यादा फन चीज़ें हैं। अगर आप एक्चुअल काफ़ी ज़्यादा मूवीज़ वगैरह देखते हैं आपको कुछ रेफरेंसेस भी इसमें देखने को मिलेंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की हैं। तो गाइज़ ये मूवी मेरे हिसाब से हर चीज़ इसमें परफेक्ट रही एंड मेरे को ओरिजिनल इसमें कोई भी फ्लॉ नहीं लगा, कोई भी बुरी चीज़ नहीं लगी। मुझे जितना मज़ा फर्स्ट हाफ देख के आया उतना ही सेकेंड हाफ देख कर भी आया। साइड करेक्टर्स भी काफ़ी सही लगे, दोनों लीड्स की एक्टिंग पसंद आई एंड जो स्टोरी का प्रीमाइस है वो भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। जो लोग बॉलीवुड में इसके खिलाफ कंट्रोवर्सी वगैरह पैदा करना चाह रहे हैं वो सब के प्रोपागेंडा वगैरह को आप मत सुनिए। मैं ये कहूँगा मूवी को देखना जाइए ज़रूर और दूसरों के ओपिनियन सुन के अपना ओपिनियन कभी भी मत बनाया करिए, because बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फिल्म है जिसमें सबने अच्छा काम किया है, कंपोज़र ने अच्छा काम किया है, डायरेक्टर ने अच्छी डायरेक्ट की है, राइटर ने अच्छी लिखी है एंड एक्टर्स ने अच्छी एक्ट करी है। कमेंट्स बताइए अगर आपने मूवी देखी है आपका क्या ओपिनियन है इसके ऊपर। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। ऐसे और movie reviews के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, because हम सिर्फ ऑनेस्ट रिव्यूज़ ही देते हैं। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।